हाल ही में एक स्कैम की घटना सामने आई है, जिस घटना से ये पता लगा है कि बेसिकली बहुत सारे यूट्यूबर्स जो थे, बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो थे, वो इस स्कैम में शामिल थे। उन्होंने इस ऐप को प्रचारित करने का काम किया, जिसकी वजह से जनता को एक हज़ार बेसिकली यहाँ पर एक हज़ार करोड़ रुपए के नुकसान का सामना करना पड़ा। तो आज इस वीडियो में हम इसी पूरे टॉपिक पर विस्तार से बातचीत करेंगे कि ये पूरा मसला क्या था और यहाँ पर सरकार इस तरह के स्कैम्स को रोकने के लिए सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स और जो आपके बड़े यूट्यूबर्स हैं उनको कैसे कंट्रोल कर सकती है। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये जो पूरा आपका टॉपिक है ये यूपीएससी और आईएएस एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री से आप इस पूरे टॉपिक को जोड़ करके देख सकते हैं। अगर आप देखें जीएस पेपर थ्री में आपको इंडियन इकोनॉमी का सेगमेंट भी मिलेगा और आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन का सेगमेंट भी वहां पर मिल जाएगा। उपभोक्ता संरक्षण के टॉपिक से भी ये पूरा विषय जुड़ता है। चलिए सबसे पहले खबर अगर आप देखें तो खबर में एक ऐप का जिक्र यहाँ पर आपको मिलेगा। ऐप का नाम है हाई बॉक्स ऐप। तो ये जो ऐप है इसी ऐप की वजह से आपको ये पूरा जो स्कैम है वो देखने को मिला है और इस स्कैम की जो टोटल वैल्यू है वो आपका एक हजार करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही है, यानी कि बहुत बड़े स्कैम के तौर पर आप इसको देख सकते हैं। सबसे पहले खबर अगर आप देखें तो खबर यही है कि भारत में कई लोग हाई बॉक्स ऐप से पीड़ित हैं, जहां निवेश के बदले उच्च रिटर्न का वादा जो है किया गया था। इस रिपोर्ट से यहां पर इसको लेकर के जो रिपोर्ट जारी हुई है उस रिपोर्ट से पता लगा है कि स्कैम की जो वैल्यू थी वो एक हजार करोड़ रुपए के आसपास थी और आरोप ये लगाए गए कि बहुत सारे जो सोशल मीडिया पर प्रभावशाली लोग थे, इन्फ्लुएंसर्स थे, उन्होंने जो ये ऐप था इस ऐप को लोगों तक पहुंचाया। और इसके साथ साथ पुलिस, दिल्ली पुलिस जो इस पूरे ऐप मामले की जांच कर रही है उसने ये भी बताया कि बहुत सारे जो आपके जो पेट, जो पेमेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि आपके फोन पे हो गया, इसके अलावा ई बज हो गया, ये तमाम जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये प्लेटफॉर्म्स भी आपका कहीं ना कहीं इस पूरे ऐप में शामिल थे। इनकी भी भूमिका पर जिक्र किया गया और इनके मर्चेंट अकाउंट को जो है वहां पर इस्तेमाल किया जा रहा था। अब यहाँ पर एक बार इस पूरे ऐप का मोडस ऑपरेंडी क्या थी, कैसे इसको संचालित किया जा रहा था, उस पर अगर आप बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर क्या होता था कि इन्वेस्टमेंट प्लान लोगों को पेश किया जाता था। इन्वेस्टमेंट प्लान में क्या होता था, लोगों को ये बोला जाता था कि आप हमें पैसे दीजिए, आप हमारे ऐप पर इन्वेस्ट कीजिए और उस इन्वेस्ट के बदले आपको बहुत सारा जो है बहुत ज्यादा रिटर्न जो है आपको दिया जाएगा। और जो प्रारंभिक निवेशक होते थे उन निवेशकों को पैसे दिए भी जाते थे, जो आपके शुरुआत के जो लोग थे जिन्होंने पैसे लगाए उनको पैसे प्राप्त भी हुए, लेकिन बाद में रिटर्न आना बंद हो जाता है और ऐप के पीछे जो लोग थे वो लोग भी यहाँ से गायब हो जाते हैं। अगर रिटर्न की बात करें कि कितना रिटर्न इन्होंने वादा किया था तो जिन लोगों से रिटर्न का वादा किया गया था वो रिटर्न था आपका दिन का एक से पांच परसेंट, और दिन के एक से पांच परसेंट का मतलब है एक महीने का तीस से नब्बे परसेंट, यानी कि आप कह सकते हैं कि हर महीने पैसे डबल करने की बात यहां पर लोगों से की जा रही थी और लोग इसी तरह के स्कैम में आकर के फंस जाते हैं। अगर इस स्कैम के पैमाने की बात करें, कितने बड़े लेवल पर यह स्कैम हुआ था, तो ऐसा बताया जा रहा है, दिल्ली पुलिस की जो रिपोर्ट है उसमें बताया गया है कि इस स्कैम में तकरीबन तीस हजार लोग शामिल थे और वैल्यू तो हम देख ही चुके हैं कि उन तीस हजार लोगों को तकरीबन एक हजार करोड़ रुपए का नुकसान जो है इस पूरे स्कैम की वजह से देखने को मिला था। इसके अलावा अगर यहाँ पर प्रभावशाली व्यक्तियों की बात करें तो पुलिस ने अपनी जांच में पाया है कि बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो थे, जो चर्चित लोग हैं, वो इस ऐप का प्रचार कर रहे थे और इसी प्रचार की वजह से बहुत सारे लोगों ने उस ऐप पर विश्वास किया था और उनका पैसा जो है अब डूब गया है। तो इंपॉर्टेंट चीज यहां से आपको याद रखनी है कि सोशल मीडिया पर आपको क्या दिखाया जा रहा है वो जरूरी नहीं है कि सच है। आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करना है, अपने रीजन का इस्तेमाल करना है, अपने आप से सोचना है कि अगर आप, आप सोच करके देखिए कि दुनिया के जो बड़े-बड़े निवेशक हैं वो एक महीने में एक एक परसेंट जो है कमाने की बात करते हैं और कोई ऐप आपको एक दिन में आता है और आपसे बोलता है कि मैं आपको एक महीने में तीस से नब्बे परसेंट कमा करके दूंगा, तो आप सोच करके देखिए कि अगर वो इंसान एक महीने में तीस से नब्बे परसेंट तक कमा सकता है तो वो खुद ही काम क्यों नहीं कर लेता, खुद ही वो पैसे क्यों नहीं लगा देता, उसको आपसे पैसों की जरूरत क्या है। तो ये सोच करके देखिए। तो इंटरनेट पर आपको जो भी दिया जा रहा है जरूरी नहीं है वो सही हो, अपने विवेक का भी इस्तेमाल करिए, अपने दिमाग से थोड़ा सा सोचिए और इस तरह के ऐप से अपने आप को सुरक्षित रखिए। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि सरकार इस तरह के जो स्कैम्स होते हैं उन स्कैम्स को रोकने में क्या कर सकती है। तो सरकार यहाँ पर क्या कर सकती है उसकी अगर आप बात करें, सबसे पहले यहाँ पर सरकार जो है वो स्पॉन्सर्ड स्पॉन्सर्ड कंटेंट के प्रकटीकरण की मांग कर सकती है। बेसिकली क्या किया जा सकता है कि यहाँ पर जो सरकार द्वारा जो जो इन्फ्लुएंसर इन्फ्लुएंसर जो लोग हैं उन लोगों को ये सुनिश्चित करने के लिए बाध्य किया जा सकता है कि वो लोग उनका जो स्पॉन्सर्ड कमेंट है उसको स्पष्ट रूप से दर्शाएं। यानी कि अगर वो कोई स्पॉन्सर्ड कमेंट या फिर कोई वीडियो बना रहे हैं, कोई कंटेंट बना रहे हैं, तो उस कंटेंट पर ये लिखा होना चाहिए कि ये जो है एक प्रचार है और इसके साथ साथ इस प्रचार पर जो है आप जो है अपने विवेक के आधार पर जो है भरोसा कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप देखें तो एक इंस्टीट्यूशन, एक संस्था है भारतीय विज्ञापन मानक परिषद, जिसका काम है कि भारत में जो विज्ञापन है उनके मानकों को निर्धारित किया जाए, उनकी नैतिकता को निर्धारित किया जाए। तो ये जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है ए एस सी आई, इसने भारत में तमाम जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनके लिए अनिवार्य किया हुआ है कि अगर वो कोई भी स्पॉन्सर्ड कमेंट करते हैं, स्पॉन्सर्ड पोस्ट करते हैं, तो उनको अपनी पोस्ट पर हैशटैग एड या फिर हैशटैग स्पॉन्सर्ड जैसे टैग्स को इस्तेमाल करना पड़ेगा। और लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अभी भी कई जो आपके सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो इस तरह के रूल्स को सही ढंग से फॉलो नहीं करते हैं। तो रूल्स को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है, रूल्स को सही ढंग से सख्ती से लागू किया जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक तो ये आपका पॉइंट हो गया। दूसरा, जो आपके फाइनेंशियल प्रोडक्ट होते हैं उनके विज्ञापनों पर हमें और सख्ती से ध्यान रखना चाहिए, फाइनेंशियल प्रोडक्ट को लेकर के, और इसके अलावा जो आपके हेल्थ प्रोडक्ट हैं, जो आपके फूड प्रोडक्ट्स हैं, इन दोनों चीज़ों को लेकर के बहुत बेहतर ढंग से अपने नियमों को लागू करने की ज़रूरत है। तो जैसे क्रिप्टो करेंसी हो गया आपका, या फिर कोई ऐसा फाइनेंशियल प्रोडक्ट हो गया, कोई ऐसी फाइनेंशियल स्कीम हो गई जो कि सरकार द्वारा रेगुलेटेड नहीं है, ऐसी स्कीम्स में जोखिम बहुत ज़्यादा होता है और अक्सर इसमें ज़्यादा रिटर्न का दावा किया जाता है, जैसे हमने अपने रिसेंट स्कैम में देखा। तो यहाँ पर लोग आसानी से फंस भी जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट ये है कि सरकार जो आपके फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो फूड इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनके लिए और ज़्यादा सख्त नियम लेकर के आए और यहाँ पर उनकी अकाउंटेबिलिटी तय की जाए। अकाउंटेबिलिटी तय करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी क्या होता है कि लोग प्रचार करते हैं और प्रचार करने के बाद अगर कुछ गलत निकल करके आता है तो वो ये कह देते हैं कि मेरा काम तो केवल प्रचार करना था। लेकिन यहाँ पर जरूरी यह है कि हम अकाउंटेबिलिटी तय करें और अगर किसी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर की गलत पोस्ट की वजह से कोई किसी व्यक्ति को नुकसान होता है तो वहां पर जो है उत्तरदायित्व निर्धारित करना इंपॉर्टेंट है और उसको सजा दी जानी भी जरूरी है। इसके अलावा पंजीकरण भी यहाँ पर किया जा सकता है। जैसे कि सरकार ये कर सकती है कि जो भी आपके सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, अगर स्पेसिफिक कैटेगरी में किया जाता है तो आपके जो फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स हैं उनके रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य बनाया जा सकता है कि अगर आपको कोई स्पॉन्सर्ड पोस्ट करनी है तो आपको सरकार के साथ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, आपको सरकार उनका बैकग्राउंड चेक कर सकती है, ये भी एक उपाय हो सकता है। या फिर सरकार, एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर यह है कि सरकार को उपभोक्ता जागरूकता अभियान चलाने की भी जरूरत है, यानी कि केवल आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को कंट्रोल करके इन चीजों को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। अगर आपको इन चीजों को नियंत्रित करना है तो आपको जो ग्राहक हैं, जो लोग सोशल मीडिया को कंज्यूम कर रहे हैं, जो लोग सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं, उन लोगों को जागरूक करने की भी जरूरत है। उन लोगों को ये बताने की जरूरत है किस तरह से आपको स्कैम के माध्यम से फंसाया जाता है, किस तरह से सोशल मीडिया पर आपको गलत चीजें देखने को मिलती हैं। तो इन चीजों पर विश्वास जो है हमें नहीं करना चाहिए और हमें अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये ओवरऑल कुछ आपके प्रयास हो सकते हैं जो कि सोशल मीडिया पर आपको सरकार की ओर से देखने को मिल सकते हैं। चलिए अब अंत में आपके लिए एक सवाल है, जिस सवाल का जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आज का सवाल अगर आप देखें, हमारा सवाल है कि भारतीय विज्ञापन मानक परिषद यानी ASCI का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए उपभोक्ताओं को विज्ञापन बनाने में मदद करना, ऑप्शन बी विज्ञापनों में नैतिकता और पारदर्शिता बनाए रखना, ऑप्शन सी सभी प्रकार के विज्ञापनों को रोकना, और ऑप्शन डी विज्ञापन के लिए लाइसेंस जारी करना। तो इसका सही जवाब जो है वो आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है कि यहाँ पर जिस इंस्टीट्यूशन की हम बात कर रहे हैं, भारतीय विज्ञापन मानक परिषद, उसका काम क्या है, उसका जो है रोल क्या होता है, इसको आप जो है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा की है वो पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, अपने दोस्तों को इस वीडियो के बारे में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन लगातार प्राप्त होती रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।